नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने चैनल NEETESHPANDEY में।
नमस्कार साथियों, मैं ROMESH_SIR आपके अपने YouTube channel NEETESHPANDEY में आप सभी भावी अध्यापक एवं अध्यापिकाओं का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज से आपकी SECOND_SEMESTER की सारी क्लासेज स्टार्ट कर दी गई हैं। आज आपका पहला पेपर जो आपके एग्जाम में 50 नंबर का पूछा जाता है उसके बारे में चर्चा की गई है। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं उन सभी का अच्छे तरीके से डिस्कस कराया जाएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अपने जितने भी दोस्त, सहपाठी, मित्र, उन सभी को जरूर शेयर करिए। चलिए स्टार्ट करते हैं प्रथम पेपर, VARTMAN_BHARTIY_SAMAJ और प्रारंभिक शिक्षा, जो आपके एग्जाम में 50 नंबर का पूछा जाता है। पढ़ने से पहले सबसे पहले SYLLABUS के बारे में जान लेना बहुत जरूरी होता है। क्या-क्या इस बुक में आपको पढ़ने को मिलेगा, कौन-कौन से चैप्टर जो आपके SYLLABUS में दिए गए हैं, उनकी जानकारी सबसे पहले अवश्य जान लेना चाहिए। खंड का में देखेंगे प्रारंभिक शिक्षा। इसमें सबसे पहले आपको शिक्षा की संकल्पना, अर्थ और उसका महत्व। नेक्स्ट, शिक्षा के उद्देश्य, कौन-कौन से शिक्षा के उद्देश्य होते हैं एवं वर्तमान भारत में शिक्षा के उद्देश्यों को कौन-कौन से ऐसे कारक हैं जो प्रभावित करते हैं। क्लियर। नेक्स्ट क्या है, शिक्षा के प्रकार, जिसमें से आपको औपचारिक शिक्षा, अनौपचारिक शिक्षा और दूरस्थ शिक्षा, इन तीनों शिक्षा के बारे में आपको बताया जाएगा, जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, जो आपके एग्जाम में लगभग पूछी ही जाती है। नेक्स्ट क्या है, प्रारंभिक शिक्षा की पृष्ठभूमि। प्राचीन काल, प्राचीन काल में कैसी शिक्षा थी उसके बारे में चर्चा की जाएगी। गुरुकुल एवं बौद्धकालीन शिक्षा के बारे में बताया जाएगा। मध्यकालीन शिक्षा क्या होती है, मुगलकालीन शिक्षा क्या होती है, किस तरीके की शिक्षा पहले थी। आधुनिक शिक्षा जो स्वतंत्रता के पूर्व और पश्चात, दोनों प्रकार की शिक्षाओं को बताया जाएगा, जो स्वतंत्रता के पहले थी और जो बाद में लागू हुई। प्रमुख शैक्षिक विचारधाराएं, कौन-कौन से विचारक थे, कौन-कौन सी विचारधाराएं थी, आदर्शवाद, प्रकृतिवाद, प्रयोजनवाद, ये सारे आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं।
क्लियर? फिर आता है भारतीय विचारक। कौन कौन से भारतीय विचारक थे उनके बारे में चर्चा की जाएगी। सबसे पहले विवेकानंद जी के बारे में बताया जाएगा, रविन्द्रनाथ टैगोर जी के बारे में, महात्मा गांधी, डॉक्टर राधाकृष्णन, गिजुभाई बधेका। इन सभी ने जितनी भी परिभाषाएं दी हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पर्पज से, इसलिए इन्हें भी आप इंपॉर्टेंट मान लीजिए, ये भी आपके एग्जाम के पर्पज से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट आता है पाश्चात्य विचारक, Plato, Rousseau, John Dewey, Froebel, Maria Montessori. ये भी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो मैं इंपॉर्टेंट आप सभी को बता रहा हूँ वो ज़रूर आप नोट कर लीजिए, वो वह चैप्टर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट आता है खंड खा। खंड खा में शिक्षा और समाज के बारे में चर्चा की गई है। शिक्षा और समाज में क्या-क्या होता है उसके बारे में चर्चा की गई है। शिक्षा और समाज का अंतः संबंध पहला चैप्टर आपको है, शिक्षा और समाज का अंतः संबंध। शिक्षा के कौन-कौन से प्रभावी कारक होते हैं, परिवार होता है, समाज होता है, विद्यालय होता है, राज्य एवं जनसंचार साधन, ये सभी शिक्षा के प्रभावी कारक होते हैं। शिक्षा को प्रभावित करते हैं परिवार और समाज, विद्यालय, राज्य और जनसंचार साधन। शिक्षा और सामाजिक परिवर्तन, सामाजिक परिवर्तन के कारक, शिक्षा और समाज में क्या-क्या परिवर्तन हो रहा है, कौन-कौन से उसके कारक हैं, उन सभी से चर्चा की जाएगी। फिर नेक्स्ट देखते हैं विद्यालय और समुदाय का संबंध। विद्यालय और हमारे समुदाय, विद्यालय और हमारे समुदाय के बीच में कैसे कैसे संबंध होते हैं उनके बारे में बताया जाएगा। सामुदायिक केंद्र के रूप में जो संबंध है वह सामुदायिक केंद्र के रूप में आपसे चर्चा की जाएगी। उभरते समाज के कौन-कौन से प्रमुख मुद्दे हैं उन पर ज़्यादा फोकस है, ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है। शिक्षा का सार्वभौमिकरण और शैक्षिक अवसरों की समानता, शिक्षा का व्यवसायीकरण एवं इस पर नियंत्रण। शिक्षा का व्यवसायीकरण, आजकल शिक्षा जो है वह व्यवसायिक हो गई है, इस पर कैसे नियंत्रण किया जाए वह भी इम्पोर्टेंट है आप सभी के लिए, लाइफ के लिए और पढ़ने के पर्पज से इम्पोर्टेंट है। फिर नेक्स्ट है बचपन छीनता बाल श्रम, निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा में बाधक। जो बचपन छीनता बाल श्रम, बच्चे छोटे छोटे बच्चे देखा होगा आपने होटलों पर काम करते हुए। निःशुल्क अनिवार्य बाल शिक्षा, इस पर टिप्पणी पूछी जाती है, ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट, टिप्पणी जरूर आती है।
फिर आता है जनसंख्या शिक्षा का अर्थ, क्या अर्थ होता है जनसंख्या शिक्षा, क्या अर्थ होता है, उसकी आवश्यकता क्या होती है, महत्व बताइए, और समयानुरूप मानव संसाधन का विकास, ये चैप्टर भी आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। फिर नेक्स्ट क्या आता है, जातिवाद, अलगाववाद, सांप्रदायिकता एवं इसके दुष्परिणाम। जो जातिवाद है, अलगाववाद है, सांप्रदायिकता, इन तीनों पर टिप्पणियां जरूर आती हैं और इसके क्या दुष्परिणाम निकल कर बाहर आते हैं उन पर भी आपको कुछ पॉइंट जरूर लिखने होंगे। सामाजिक और पारस्परिक सौहार्द व समरसता वर्तमान आवश्यकता। फिर नेक्स्ट चैप्टर देखेंगे, पर्यावरण प्रदूषण एवं पर्यावरण संरक्षण, ये चीज आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। पर्यावरण प्रदूषण एवं पर्यावरण संरक्षण के प्रति जागरूकता इंपॉर्टेंट, हर चैप्टर में, हर क्लास में आपको ये देखने को मिलेगा कि पर्यावरण प्रदूषण क्या होता है, उसके प्रति हमें किस तरीके से जागरूक रहना है। जल संचयन, ऊर्जा एवं भूमि संरक्षण, संरक्षण सॉरी, इस पर आप टिप्पणी जरूर याद कर लीजिए। ऊर्जा एवं भूमि संरक्षण एक चैप्टर ये पर्यावरण प्रदूषण, ये हर क्लास में हर सब्जेक्ट लगभग जगह आपको जरूर मिलेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है पर्यावरण संरक्षण, पर्यावरण के प्रति जागरूकता। भूमंडलीय ताप वृद्धि, ग्लोबल वार्मिंग जिसे कहते हैं, इस पर टिप्पणी आपको जरूर पूछी जाती है, हर बार हर एग्जाम में एक या दो नंबर में जरूर आपको मिलेगा। एवं जलवायु परिवर्तन और जलवायु परिवर्तन कैसे होता है, ये सारी चीजें। फिर नेक्स्ट देखते हैं भूमंडलीकरण, छोटी सी टिप्पणी आती है एक नंबर में, इसको जरूर आप याद कर लीजिए। लैंगिक असमानता तथा उसका प्रभाव, शिक्षा द्वारा लैंगिक समानता के प्रति समझ व संवेदनशीलता का विकास। शिक्षा ही ऐसी चीज होती है जो आपको अच्छा भी बना सकती है और बुरा भी बना सकती है, इसलिए शिक्षा के द्वारा लैंगिक समानता के प्रति समझ व संवेदनशील का विकास, इस चैप्टर से आपको टिप्पणी पूछी जाती है। लगभग चैप्टरों से एक या दो नंबर से टिप्पणी जरूर पूछी जाती है। जो इम्पोर्टेंट होगा मैं वो आपको इम्पोर्टेंट जरूर बता दूंगा, उस पर आप ज़्यादा गौर फरमाइएगा, कोशिश करिएगा आप नोट डाउन जरूर कर लीजिए।
फिर नेक्स्ट क्या है, जनसंचार माध्यमों की बढ़ती भूमिका और समाज पर इसका बहुआयामी प्रभाव। बहुत तेजी के साथ जनसंचार माध्यम बढ़ रहे हैं, बहुत ही तेजी के साथ, और इसका क्या प्रभाव पड़ रहा है हमारे समाज पर, उसके बारे में इस चैप्टर में बताया जाएगा। शिक्षा एवं मानवीय मूल्य, मानवीय मूल्य के बारे में देखेंगे तो मानवीय मूल्यों की शिक्षा क्या अर्थ होता है, मानवीय मूल्यों में शिक्षा का अर्थ क्या होता है और उसका उद्देश्य क्या होता है। मूल्यों के विकास में परिवार, समाज और विद्यालय की भूमिका। जो मूल्यों का विकास है उसमें परिवार, समाज और विद्यालय की क्या-क्या भूमिका होती है उन पर आपसे चर्चा की जाएगी। फिर लास्ट क्या है, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना की शिक्षा। इस छो एक नंबर में या दो नंबर में टिप्पणी जरूर आती है, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना की शिक्षा। कैसी शिक्षा होती है राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना की। लोकतांत्रिक, वैज्ञानिक एवं तकनीकी दृष्टिकोण का विकास, इस चैप्टर से भी एक नंबर से क्वेश्चन जरूर आता है, चाहे आपको बहुविकल्पी में दिखने को मिले। लोकतांत्रिक, वैज्ञानिक और तकनीकी दृष्टिकोण का विकास। ये आपका SECONDSEMESTER का प्रथम पेपर जो आपके एग्जाम में 50 नंबर का पूछा जाता है। इस चैप्टर से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे मैं उसी तरीके से आपको अच्छे से रिवीजन के साथ पढ़ाऊंगा। हर एक क्वेश्चन का अच्छे तरीके से डिस्कस किया जाएगा जो आपके एग्जाम में बार बार पूछे जा रहे हैं, बार बार रिपीटेड हो रहे हैं, उन्हीं पर फोकस ज़्यादा किया जाएगा। हमें ज़्यादा विस्तार से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, जितना एग्जाम में पूछा जा रहा है उतना पढ़ना, स्मार्ट स्टडी करना, ना कि पूरी किताब ही रट डालना। तो जो इम्पोर्टेंट होगा उस पर फोकस ज़्यादा किया जाएगा। अगर आप सभी को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब जरूर करना। जितने भी आपके साथी सहपाठी हैं उनको ज़रूर शेयर करिएगा। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।